जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है भजन संहिता की पुस्तक, उसका 119वां अध्याय और उसका 147वां वचन। वचन कहता है, भोर होने से पहले ही उठकर मैं सहायता के लिए तुझे पुकारता हूँ, मैं तेरे वचनों की आस लगाए हूँ। धन्यवाद पिता परमेश्वर तेरे पवित्र सामर्थ्य वचन के लिए। तेरा वचन अद्भुत है, महान है। दोस्तों, यहाँ पर भजनकार क्या कहता है? वो वचनों को पहचान गया है। वो जानता है कि परमेश्वर का हर हर योजना, परमेश्वर के हर आशीष, परमेश्वर की दया, परमेश्वर का अनुग्रह, परमेश्वर का न्याय, परमेश्वर की कृपा उसके वचनों में है। वो जान गया है कि उसके वचन क्या है, इसलिए भोर होने से पहले वो उठता है और आस लगाए रहता है, प्रार्थना करता है, करीब जाता है परमेश्वर के और उन वचनों पर मनन करता है, उन वचनों को अपना बनाता है और अपने जीवन में लागू करता है। क्यों लागू करता है दोस्तों? क्योंकि वे वो वचन ही है जो हमें सुख देते हैं। दोस्तों, आपकी कोई भी समस्या है, अगर आपकी कोई भी समस्या है, उन समस्याओं से निपटने के लिए परमेश्वर ने Bible में एक एक वचन दिया हुआ है। हमें उन समस्याओं के उत्तर के लिए उस वचन को अपने जीवन में लागू करना है। यस, और कोई रास्ता नहीं है दोस्तों, क्योंकि वचन सिद्ध है और वचन जीवित है। जब उस वचन को हम अपने जीवन में लागू करेंगे तो हमारे जीवन में जो हमारा सवाल है, हमारा जो प्रश्न है, हमारे जीवन के जो मुश्किल है, वो आसान हो जाएगी, उसका हल मिलेगा। Praise the Lord. और इसीलिए जब वचन हम अपने जीवन में डालते हैं, जब वचन हम परमेश्वर के अपने जीवन में निभाते हैं, तो परमेश्वर का भय हमारे जीवन में रहता है, और जिसका परमेश्वर चाहता है कि उसका भय हमारे जीवन में रहे। इसीलिए यिर्मयाह 32:40 में उसने लिखा हुआ है कि मैं अपना भय उनके हृदय में डालूंगा जिससे वे मुझसे कभी विमुख ना हों, और मैं आनंद पूर्वक उनकी भलाई करूंगा और अपने संपूर्ण मन और संपूर्ण प्राण से सचमुच उन्हें इस देश में स्थापित करूंगा। 41वां वचन। दोस्तों, परमेश्वर आपसे बहुत प्यार करता है। वो चाहता है कि हम उसके भय में अपनी जिंदगी को गुजारें। वो चाहता है कि उसका भय हमारे जीवन में रहे ताकि हम उससे अलग ना हो, ताकि हम उससे विमुख ना हो, ताकि हम उससे जुदा ना हो। उसका वचन हमें सत्य बताता है, उसका वचन हमें सच्चाई की ओर बताता है। उसका वचन बताता है कि जो जीवन है, जिस मार्ग को आप देख रहे हैं, जिस संसार को देख रहे हैं, वो सत्य नहीं है। वो सत्य कौन है? यीशु। सत्य कौन है? यीशु। मार्ग कौन है? यीशु। जीवन कौन है? यीशु। ज्योति कौन है? यीशु। रोटी कौन है? यीशु। जल कौन है? यीशु। हर समस्या का समाधान कौन है? यीशु। इसलिए उस यीशु मसीह को अपने अंदर लेते हुए यीशु मसीह के द्वारा अपने जीवन को जीजिए। दोस्तों, Bible में कई वचन लिखे हुए हैं और वचन में लिखा हुआ है कि जब भी कोई तुम्हारे दाहिने गाल पे थप्पड़ मारे तो तू अपना बायां गाल भी आगे कर दे।
दुश्मनों को माफ करो, जो तुम्हें सताते हैं उनके लिए प्रार्थना करो। आप सोचिए, क्या हकीकत जिंदगी में ऐसा आप कर सकते हैं? या आप भौतिक रूप में ऐसा कर सकते हैं? नहीं, लेकिन यीशु ने किया है। यीशु ने क्रूस पर किया है। यीशु ने उनको माफ किया है जिन लोगों ने यीशु मसीह के मुंह पे थूका, जिन लोगों ने यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाया, उन्हीं को यीशु मसीह ने माफ किया। क्या हम कर सकते हैं? नहीं। इसीलिए यीशु हम में, कुलुस्सियों सत्ताईस के हिसाब से यीशु मसीह हम में है। क्यों है हम में? ताकि वो हमारा हमारे अंदर अपना जीवन जीना चाहता है। अगर हम उसको आज्ञा देंगे, अगर हम उससे कहेंगे दीन बनकर कि परमेश्वर है यीशु, हम ये काम नहीं कर सकते, हम अपना दाहिना गाल आगे नहीं कर सकते, हम हम हमारे अंदर वो शक्ति नहीं, लेकिन तू जो हमारे अंदर है, तू हमारे अंदर ये कार्य कर, क्योंकि तू हमारे अंदर इसीलिए विद्यमान है कि तू हम में जिंदा रहे। इसलिए पौलुस कहता है कि अब मैं मर चुका हूं और मुझ में मुझ में यीशु जिंदा है। आप अगर हमारे जिंदा हैं तो आप हमारी ज़िंदगी को जिए। इसलिए दीन बनकर, नम्र बनकर हम यीशु मसीह से कहें कि यीशु मसीह हमारे जीवन को आप जी लीजिए, जिस तरीके से आप चाहें उस तरीके से जिए। इसीलिए इसीलिए वो कहता है नीति वचन दो का नौ, तब तू धार्मिकता, न्याय, निष्पक्षता वरन प्रत्येक भली चाल को समझ सकेगा। जब तू परमेश्वर के भय को मानेगा तब तू परमेश्वर की धार्मिकता को समझेगा, उस न्याय को समझेगा, उस निष्पक्षता को समझेगा जो परमेश्वर इस धरती पर लेकर आया है। इसलिए मेरे दोस्त, जब वो कहता है कि मैं भजन की आस लगाए हुए रात दिन जागता हूँ, मैं भोर उठने से पहले ही जाग जाता हूँ और तेरे वचन का आस लगाए रहता हूँ, क्योंकि वही वचन परमेश्वर की धार्मिकता के बारे में, उसके न्याय के बारे में, उसकी निष्पक्षता के बारे में बताता है दोस्तों। इसलिए परमेश्वर चाहता है कि वो आप में रहे और परमेश्वर चाहता है कि वो आप में रहकर आपकी जिंदगी जिए। इसलिए आप उसको आमंत्रित करिए और उससे कहिए कि परमेश्वर तो हम में है और तू हमारी ज़िंदगी जिए, इसलिए हम संसार के नहीं हैं, हम तेरे हैं। इसलिए अपने अंदर से संसार को निकालिए। मेरे दोस्त, मेरे भाई, मैं बॉलीवुड से हूँ और कई फिल्मों का हीरो रह चुका हूँ, लेकिन मैं आज भी प्रार्थना करता हूँ परमेश्वर, as a director, as an actor, जो भी कला मुझ में थी, जो भी संसार मुझ में था, मैं चाहता हूँ वो सब संसार मुझसे निकल जाए, वो संसार मैं भूल जाऊँ और हर परमेश्वर का वचन बस मुझे याद रहे और मुझे कुछ याद ना रहे। परमेश्वर का वचन याद रहे, परमेश्वर का वचन ही मेरे जीवन में काम करे, परमेश्वर के हर वचन के अनुसार मैं अपने जीवन को चलाऊँ, बस मैं यही मेरी प्रार्थना है। तो दोस्तों आइए हम सुबह प्रार्थना करते हैं कि तेरे वचन के द्वारा हमारा हर सुबह, हमारी हर शाम, हमारा हर दिन का हर पल गुजरे, तेरे वचन के अनुसार ही हम अपने अपने जीवन को गुजारें। हालेलुया। क्योंकि तेरा अद्भुत वचन जीवित है, सिद्ध है, और इसीलिए हम सिद्ध बनना चाहते हैं, ताकि तू चाहता है कि हम सिद्ध बने। आइए हम प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा है। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगते धन्यवाद देते हैं। प्रार्थना अपने सुनने को कबूल किया। आमीन, आमीन, आमीन।